सबको जय यीशु की। नवजीवन का संदेश इस शीर्षक के अंतर्गत प्रतिदिन का ईश्वर का वचन सुनने के लिए, उस पर मनन चिंतन करने के लिए और उन, उन वचनों के अनुसार जीवन बिताने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। निश्चित रूप से प्रभु का वचन हम सबों के लिए आध्यात्मिक भोजन है। प्रतिदिन हमें प्रभु का वचन के द्वारा आशीष और अनुग्रह प्राप्त होता है। हमारे आध्यात्मिक जीवन में आ-, जीवन में आगे बढ़ने के लिए बल प्राप्त होता है। इसलिए भाइयों बहनों, आइए हम आज के वचनों पर मनन चिंतन करें। और आज जुलाई की आठ तारीख है, शनिवार है। विशेष रूप से माता मरिया के प्रति हम अपनी श्रद्धा और भक्ति को व्यक्त करते हैं, माता मरिया के मध्यस्थ मांगते हैं। और आज के, अ, सुसमाचार के द्वारा मुख्य विषय हम सबों के सामने प्रस्तुत किया गया है उपवास को लेकर। उपवास, उपवास पुराने ज़माने से ही एक धार्मिक क्रिया मानी गई है और लोग अलग-अलग समय, अलग-अलग उद्देश्य से, अलग-अलग प्रकार से उपवास करते आए हैं। अ, मुख्य रूप से बाइबल में लोगों ने जहां उपवास किया, मुख्य रूप से अपने पापों के लिए पश्चाताप करते हुए उपवास किया। और प्रभु भी इस बात का जिक्र करते हैं, पश्चाताप करते हुए पूर्ण रूप से ईश्वर के पास लौट आने के उद्देश्य से, अपने जीवन में नए, नवीनीकरण लाने के उद्देश्य से उपवास करने की बात बाइबल भी बताता है। अब आज के सुसमाचार में हम देखते हैं, यूहन्ना के शिष्य प्रभु के पास आए और बोले, हम और फरीसी उपवास किया करते हैं। हम लोग और फरीसी उपवास किया करते हैं। हम लोग यानी कि यहूदी समाज के लोग थे। यूहन्ना के शिष्य और फरीसी यहूदी समाज के लोग थे और यहूदी समाज की प्रथा थी उपवास करना। धार्मिक क्रियाकलापों में उपवास एक महत्वपूर्ण क्रिया थी और इसको वो नियमित रूप से करते थे। और जब उन्होंने देखा कि प्रभु यीशु के शिष्य नहीं कर रहे हैं तो वो सवाल करते हैं प्रभु यीशु से, हम लोग उपवास करते हैं, फरीसी उपवास करते हैं, लेकिन आपके शिष्य उपवास क्यों नहीं करते? क्योंकि उनकी धारणा ये थी, यहूदियों की धारणा ये थी, उपवास करना एक बहुत ही, अ, महत्वपूर्ण धार्मिक नियम है और उस नियम को पूरा करना आ-, अति आवश्यक है। उसको पूरा नहीं किया, इसका मतलब इंसान ने बहुत बड़ी गलती कर दी ईश्वर के सामने। ये था यानी कि नियम पूरा होना चाहिए, किसी भी प्रकार से नियम नहीं टूटना चाहिए, नियम पूरा होना चाहिए। इससे ज़्यादा कोई गहराई का अर्थ उनके मन में नहीं था। इतना ही था कि एक धार्मिक नियम है उपवास करना और उसको नियमित रूप से करना चाहिए, और नहीं किया तो वो उंगली उठाते थे, उसने क्यों नहीं किया, इसने क्यों नहीं किया, ऐसा क्यों हुआ, ये उंगली उठाने का काम वो क्या करते थे। अब प्रभु के पास यूहन्ना के शिष्य आके इस बात को लेके सवाल करते हैं, हम लोग कर रहे हैं, आपके शिष्य क्यों नहीं करते। अब प्रभु यीशु उन लोगों को उत्तर देते हुए उनके माध्यम से हम सभी लोगों को उपवास क्या है, क्यों करना है, इसका तात्पर्य क्या है, किस प्रकार का उपवास प्रभु चाहते हैं, ये सारी बातों को प्रभु स्पष्ट करता है, प्रकट करता है। सर्वप्रथम प्रभु उन्हें बताता है उपवास क्यों करना चाहिए। बहुत सारे लोगों को ये पता नहीं उपवास क्यों करना चाहिए, उपवास करना चाहिए। कई बार लोग सोचते हैं चालीस के हर दिन उपवास करना चाहिए, हर शुक्रवार को उपवास करना चाहिए। ये सारे नियम बहुत सारे लोग अभी भी बहुत, बहुत ही गंभीरता से मानते हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन जब तक हमें इसका अर्थ मालूम नहीं उपवास क्यों करना चाहिए, तब तक इसमें ज़्यादा कुछ हम हासिल नहीं कर पाएंगे। ये बात जानना, भलीभांति जानना बहुत ही ज़रूरी है। उपवास क्यों करना चाहिए, ये बहुत ही बहुत ही ज़रूरी सवाल है। उपवास क्यों करना चाहिए? प्रभु यीशु मसीह इसी बात को लेकर समझाता है उपवास क्यों करना चाहिए और उपवास कब करना चाहिए। दो बातें हैं, उपवास क्यों करना चाहिए और कब करना चाहिए। ये बात प्रभु उन लोगों को उत्तर देते हुए समझाता है। इसका सही उत्तर प्रभु यीशु की शिक्षा से स्पष्ट हो जाती है। उपवास हमारे उपवास करने का मकसद, लक्ष्य यह है, उपवास हमारे मन को शुद्ध करता है। यानी कि उपवास करने से हमारे मन को शुद्ध होना चाहिए। यानी कि मन में गलत धारणा है, गलत विचार है, गलत बातें हैं, गलत सोच है, किसी के प्रति गुस्सा है, किसी के प्रति नफरत है, किसी के प्रति ईर्ष्या है, जलन की भावना है, किसी से मतभेद है, मन मुटाव है, बातचीत नहीं है, बदले की भावना है, ये सब बातें अगर दिमाग में हैं या दिल में हैं तो और उपवास कर रहे हो और यहाँ पर कोई परिवर्तन नहीं आ रहा है, आपके मन में गुस्सा बना हुआ है, तो उस उपवास का कोई फ़ायदा नहीं। यानी कि उपवास का पहला लक्ष्य है मन को शुद्ध करने के लिए। दूसरा, दूसरा उद्देश्य है हमारे हृदय को शुद्ध करना। हृदय में बहुत सारी वासनाएं भरी हुई हैं, बहुत सारी बुराइयां भरी भरी हुई हैं, बहुत प्रकार की गंदगी हमने जमा करके रखी है अपने हृदय में, और हम लोग उपवास कर रहे हैं, सुबह से शाम तक खाना नहीं खाया और उस दिन प्रार्थना भले ही ना किया हो, भले ही चर्च ना गए हो, भले ही बाइबल ना पढ़ा हो, भले ही रोजरी ना बोले हो, लेकिन अपने आप को हम लोग क्या संतुष्टि देते हैं, हमने आज पूरा दिन उपवास रखा। पूरा दिन उपवास रखा मतलब क्या है, पूरा दिन खाना नहीं खाया, बहुत अच्छी बात है, खाना छोड़ना भी इतना आसान नहीं है। पूरा दिन उपवास रखा लेकिन असली उपवास नहीं हुआ। असली उपवास हुआ है अगर दिल में, आपके दिल में किसी के प्रति घृणा है, वासना है आपने भर रखी है, या बुराई की बुराई जमा करके रखी है और उसमें से शुद्धता प्राप्त करने का उद्देश्य आपका नहीं है, एक अच्छा पश्चाताप करके पाप स्वीकार करने का उद्देश्य आपका नहीं है, दिन भर भोजन छोड़ने से कोई फ़ायदा नहीं है। दिन भर भोजन छोड़ने से कोई फ़ायदा नहीं। एक, एक तरफ का ठीक है, एक तरफ का उपवास हुआ, लेकिन ये अधूरा है, पूर्ण नहीं हुआ। इसलिए उपवास का दूसरा, दूसरा लक्ष्य हम समझ सकते हैं, दिल की शुद्धता। तीसरी बात हमें समझने की ज़रूरत है, हमारे विचारों को, विचारों को शुद्ध करना है। विचार शुद्ध है, बोली शुद्ध होगी, भाषा शुद्ध होगी, हमारे शब्दावली शुद्ध होगी। हम लोग कितने बार क्या-क्या भाषा इस्तेमाल करते हैं, एक प्रकार के गलत शब्दों का इस्तेमाल करते हैं बातचीत करते करते, या किसी को मजाक उड़ा, उड़ाने में कितना गंदे शब्द कई बार इस्तेमाल करते हैं, किसी को नीचा दिखाने की बात हम करते हैं। ये सब, ये सब हम लोगों को सही करना है, तभी जाके उपवास का सही अर्थ हमारे जीवन में, सही प्रभाव हमारे जीवन में आ सकता है। इसलिए विचारों से, विचारों से शुद्ध, शुद्धता हासिल करना तीसरा लक्ष्य है। और चौथा लक्ष्य है विचार, विचारों को काबू में रखने में, काबू में रखने के लिए बहुत सारी हमारे अंदर चाहते हैं, बहुत प्रकार के चाहते हैं, और उस सारे चाहतों पर हम अगर हम काबू नहीं रखेंगे, हम लालची बन जाएंगे, स्वार्थी बन जाएंगे, बहुत कुछ हासिल करने के लिए बहुत सारे सीमाएं हम लोग पार करेंगे और नियमों का उल्लंघन, उल्लंघन करेंगे और इस प्रकार से गलतियों पर गलतियां कर बैठेंगे। इसलिए उपवास हमें एक प्रकार से सेल्फ डिसिप्लिन करने के लिए मदद करता है, यानी कि हमें अनुशासित करना चाहिए। उपवास के द्वारा हमें अनुशासित होना है, ये एक लक्ष्य है। और इस प्रकार से कई प्रकार के लक्ष्य प्रभु आज के सुसमाचार के द्वारा हमारे सम्मुख रखता है। अपनी इच्छाओं को नियंत्रण रखने में उपवास हमारे लिए मदद करना चाहिए। इच्छाओं को, जब तक इच्छाएं अगर हम नियंत्रण नहीं रखेंगे तो हम लोग बिल्कुल बिना, बिना पतवार के नाव जैसे भटकते रहेंगे दुनिया में, इधर उधर मोह माया के पीछे, दुनिया के पीछे, दुनिया के आडंबर के पीछे, गलत रास्ते में, गलत संगति में, गलत बातों में, गलत आदतों में हम भटकते रहेंगे, हम खो जाएंगे, गुमराह हो जाएंगे। इसलिए इच्छाओं को, इच्छाओं को कंट्रोल में रखना बहुत ही ज़रूरी है। और इच्छाएं एक मूल कारण बनता है हमारे जीवन में पाप की ओर बढ़ने के लिए। जब तक इच्छाओं पर हम नियंत्रण नहीं रखेंगे तब तक वो उपवास का कोई प्रभाव हमारे जीवन में नहीं आ सकता। उपवास करने से स्वास्थ्य के लिए भी अनेक लाभ हैं। ये बात अलग है, उपवास करने से स्वास्थ्य से भी हम लोग आगे बढ़ते हैं, यानी कि अच्छा स्वास्थ्य हम प्राप्त कर सकते हैं उपवास करने से। स्वास्थ्य के दृष्टि से भी बहुत ही फायदेमंद है उपवास। उपवास सिर्फ प्रायश्चित का विधि मात्र नहीं है। हालांकि हम लोग कई बार सोचते हैं उपवास करना मतलब प्रायश्चित की एक, एक विधि है, बस हो गया। लेकिन असली प्रायश्चित वह है जो उपवास मुझे प्रभु के साथ रिश्ता जोड़ने में, एक दूसरे के साथ रिश्ता जोड़ने में, बहुत ही मधुर प्यार भरा संबंध एक दूसरे के साथ रखने में मदद करता है। वो उपवास फ़ायदेमंद है, लाभदायक है और ऐसा उपवास हमें करने की आवश्यकता है। आध्यात्मिक साधना का प्रबल माध्यम है उपवास। आध्यात्मिक जीवन में आगे बढ़ने का प्रबल माध्यम है, यानी कि उपवास कुल मिला के हमारे मन की शुद्धता, दिल की शुद्धता, विचारों की शुद्धता, भावना की शुद्धता, हमारे कामकाज में, विचारों में, बातों में हर प्रकार की शुद्धता, पवित्रता हासिल करने का परम लक्ष्य है उपवास, और इसलिए हमें करना चाहिए। अब प्रभु के शिष्य क्या थे? प्रभु के साथ थे, यानी कि जो इंसान ईश्वर के साथ है उसको उपवास करने की ज़रूरत नहीं है। उपवास प्रभु यीशु कहता है उपवास उसको करने की ज़रूरत है जो ईश्वर के साथ नहीं है, ईश्वर से दूर चला गया है, पाप करते हुए, बुराई करते हुए, अधर्म करते हुए जो दूर चला गया है उसको उपवास करते हुए, पश्चाताप करते हुए पवित्रता में प्रभु के पास आने की ज़रूरत है। तब इसका अर्थ यह है। इसलिए प्रभु यीशु ने उत्तर क्या दिया? जब तक दूल्हा साथ है क्या बाराती उपवास कर सकते नहीं? जब दूल्हा उनसे बिछुड़ जाएगा तब वे उपवास करेंगे। इस प्रकार से प्यारे भाइयों बहनों, हम लोग आज के सुसमाचार के द्वारा सीखते हैं उपवास का सही अर्थ और क्यों करना है, कब करना है, इसका फ़ायदा क्या है, ये सारी बातें प्रभु हमारे सम्मुख रखता है। आज हम चिंतन करें कि हम अपने दैनिक जीवन में उपवास का कितना महत्व देते हैं, इस बात पर हम चिंतन करें। भाइयों बहनों, उपवास बहुत ही ज़रूरी है। सही मायने में उपवास करें, सही अर्थ में उपवास करें, सही तरीके से उपवास करें। इसको जाने क्यों उपवास करना चाहिए, क्या मेरा लक्ष्य उपवास करने का, मुझे क्या हासिल करना है, इन सभी बातों को लेकर उपवास करेंगे। निश्चित रूप से उपवास का प्रभाव हमारे जीवन में आएगा। हम प्रभु के नज़दीक जाएंगे, पवित्रता में आगे बढ़ेंगे, हमारा रिश्ता संबंध मधुर होगा एक दूसरे के साथ और हमें सुंदर बेहतरीन ईसाई जीवन, क्रिस्तीय जीवन बिता पाएंगे। आइए हम प्रार्थना करें। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं आज के दिन के लिए, आज के वचनों के लिए। आज के दिन में प्रभु हम आपने हम सबों को सिखाया है, बताया, समझाया उपवास क्या है, क्यों करना है, कब करना है, कैसे करना है, कैसे हमारे जीवन में इसका प्रभाव आना चाहिए और उस प्रकार का उपवास करने के लिए प्रभु आप हम सबों को सिखाइए ताकि हम सभी आध्यात्मिक जीवन में आगे बढ़ते हुए आपकी महिमा देख सकें, आपकी महिमा कर सकें। दुआ करते हैं उद्धारकर्ता यीशु मसीह के नाम से, आमीन।